दोहजार उनिस के लोगसवा चुनावव नजदी का चुके हैं और लोगतंतर के अंदर चुनावव सबसे बड़े त्योहार होता है हर त्योहार का एक संदेश होता है जैसे दशैरे का संदेश है बुराई पर अच्छाई की जीत ठीक इसी तरीके से इस लोग तंतर के सबसे बड़े त्योहार का भी एक संदेश है और वो संदेश यह है कि वोही लोग सत्ता में बैठेंगे जो गरीबों के हक کی बात करेंगे जो देश, समाज, किसानों, मज़दूरों, जवालों के हक की बात करेंगे लेकिन ये संदेश आप सही से जब दे पाएंगे जब आप सही मुद्दो के अधार पर वोट डालेंगे आप हिंदु मुस्लिम के अधार पर वोट डालेंगे या मंदिर मस्जिद के अधार पर वोट डालेंगे या जाती वादक शित्तर वाद के अधार पे वोट डालेंगे या फिर आप दो हजार के नोट और एक दाडू की बोतल के अधार पे वोट डालेंगे या फिर आप जल जंगल जमीन के अधार पे वोट डालेंगे या फिर आप गरीब, किसान, मजदूर, जवान, रोजगार के आधार पे वोट डालेंगे ये चीजें तै करेंगी कि आप ये लोगतंतर के सबसे बड़े त्योहार का संदेश सही से दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे हम आपको ये नहीं बताएंगे कि आप किसे वोट डाले और किसे वोट ना डाले ये आपका अधिकार है, ये आपको तै करना है लेकिन हम वो मुद्दे जरूर बताएंगे जिनके आधार पे आपको वोट डालना चाहिए और सबसे जरूरी मुद्दा है किसानों का मुद्दा अब खुद किसान है या नहीं है इससे कोई ज़्यादा फरक नहीं पड़ता है लेकिन आप डारेक्टली इंडारेक्टली तोर पे किसी ना किसी तरीके से किसान से जरूर जुड़े हुए है जो हमारी प्लेट में जो खाना आता है ये एक किसान के खेट से आता है जब किसान दिन रात मेहनत करता है तब ही आपकी प्लेट में खाना पहुचता है गान्दी जी कहते थे कि असली लोकतंतर वही है जिसमें किसानों और जवानों मजदूरों को भी वही अदिकार हो जो एक राजनेता या राजा को गुद्ने है अगर ये किसान फसल उगाना बंद कर दे अगर ये किसान मेहनत करना बंद कर दे तो यकीन मानिएगा कि हम सब भूखे मर जाएंगे तो साथियों हम बात करते हैं आज किसानों के मुद्दे की लेकिन आज हम बात करें इससे पहले हमें पात साल पहले थोड़ा जाना पड़ेगा 2014 से पहले की सिचिवेशन जानते हैं 2006 साथ में एक स्वामिनाथन कमीशन की रिपोर्ट आई थी किसानों के लिए 2006 साथ के बाद 2014 तक कॉंग्रेस सत्ता में थी लेकिन कॉंग्रेस ने उस रिपोर्ट को लागू नहीं किया था और 2014 के लोकसभा चुनाओ से पहले हर सभा में जाके मोदी जी कहते थे कि भई अगर BJP की सरकार बनती है अगर मोदी जी की सरकार बनती है तो पहली कलम से स्वामी नाथन कमीशन की रिपोर्ट लागू करेंगे युनके इस वादे पे किसानों ने भरोसा किया और मोदी जी को सत्ता में लेके आए लेकिन मोदी जी जैसे ही सत्ता में आए उसके बाद 2015 में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर एफिडेविट दिया और कहा कि वो स्वामी नाथन कमीशन की रिपोर्ट को लागू नहीं कर सकते है ये किसानों के साथ सबसे बड़ा दोखा था अगर इसके अलावा भी आप कोई भी मुद्दा देखेंगे जो किसानों के हैं मुद्दे हैं कर्ज मुप्ती का मुद्दा उसके परधानमंत्री जी ने कोई काम ने किया पांच साल में और आज एकर किसानों की हालत देखी जाए तो आपको तीन चीजे बताना चाहूंगा जब से मोदी सरकार आई उसके बाद से किसानों की आतम हत्या बढ़ गई है और अब तो हालात ये हैं कि 2016 के बाद से सरकार ने किसानों की आतम हत्या का आगड़ा पबलिक करना ही बंद कर दिया है सरकार क्या चुपा रही है? सरकार क्यों साकडे को चुपा रही है? क्योंकि इस सरकार के आने के बाद किसानों की स्थिति और भी बदतर हो गई है मैं आपको एक दूसरा और बिंदो बताता हूँ अभी कुछ दिन पहले एक डाटा आया और वो डाटा कहता है कि जो agriculture income का growth है जो क्रिशी आये की growth है वो पिछले 14 साल के सबसे निचले सतर पर पहुँच चुकी है और तीसरी बार मा आप तीसरी बार मा आपको बताता हूँ कि जब तमिलनाडू के किसान इतने दिन तक याद कीजिएगा उन दिनों को जब तमिलनाडू के किसान जनतर मंतर पर बैठे रहे वो बिना कपडों के बैठे रहे वो अपना मल मुत्तर खाने पीने को मजबूर हो गए लेकिन उसके बावजूद भी सरकार की तरफ से कोई भी परतिनिदियून की बात सुनने नहीं आया वो हमारे लोगतंतर का सबसे काला दिन था कि सारी फसल उगाने वाले पूरे देश का पेट घरने वाले किसानों की बात सुनने का समय किसी राजनिता के पास नहीं है सत्ता वालों के पास इतना समय नहीं है कि वो उन किसानों की बात सुन सकें। जो आतम फट्या करने पहफिश हैं। उनकिसानों की जिनकिसानों ने आतम हध्या की थी। साथियों और इस सरकार की अगर पालिसीस की मैं बात करूँ। बड़ी बड़ी पालिसीस बताते हैं, इनके परवक्ता टीवी पे बैठे थे। सबसे पहली पालेसी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना उसका ग्राउंड पे क्या आसर है ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है उस योजना के तहट बीमा कंपनियों ने 48,000 करोड रुप्या कलेक्ट किया और किसानों को दिया सिर्फ 30,000 करोड रुप्या इसे पहले जो फसल बीमा योजना ये थी इस प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो बीजेपी ने शुरू की इसे पहले वाली योजनाओं में उन्हें बीमा कंपनियों के पास बचती थी सिर्फ 12% रकम लेकिन इस प्रधानमंतरी फसल बीमा योजना के बाद उनके पास बचने लगई है 44% रकम यानि यह योजना बीमा कमपनियों के लिए थी, किसानों के लिए नहीं थी इस योजना में जान भूजी के ऐसे लूप होल्स छोड़े गए कि फाइदा किसानों को ना हो, फाइदा बीमा कमपनियों को हो दूसरी सरकार की योजना, भावंतर योजना, जो मध्यपरदेश में लागू हुई उसके बाद इसे PM आशा योजना के नाम से पूरे देश में लागू करने की बाद कही गई ये भावंतर योजना ने किसानों को लुडने का काम किया है इसमें पूरनी खरीटी गारंटी का कानूर ही नहीं था यानि अगर एक किसान आठ क्विंटल अपना आनाज पैदा करता था तो सरकार कहती थी हमें एक क्विंटल भावंतर के तहट खरीदेंगे जिसके तहट जिस रेट पे किसान अपनी फसल बेचता है और जो उस फसल का MSP है उसके बीच का जो डिफरेंस होगा वो सरकार को पे करना होता था तो सरकार कहती थी हम सिर्फ एक क्विंटल खरीदेंगे बाकि साथ क्विंटल आपका नहीं खरीदेंगे यानि वो साथ क्मिंटल उसके सान को उसी व्यापारी के पास लेकि जाना पड़ता था जो उसका सोशन करता था और इस हालाद में उस व्यापारी न इस किसान का और भी यदिख सोशन किया इसी योजना को पूरे देश में लागू करने के लिए नाम दिया गया सवा लाग करोड रुप्या लेकिं सरकार ने आवन्टित किया दस हजार करोड रुप्या वो आवन्टित पैसा भी कहा गया किसी को नहीं मालूम है तीसरी योजना आजे ये Soil Health Card योजना वो योजना से क्या फायदा हुआ आकिसानों को ये किसी को नहीं मालूम है क्योंकि कोई फाइदा ही नहीं हुआ उन्होंने गलत आधार पे ये सोयल की गुर्वत्ता को जाचा जितना एक average land लेनी चाहिए थी सोयल की गुर्वत्ता को जाचने के लिए उससे जादा land को average land के तौर पे लिया गया एक अधीकारी के लिए बहुत ज़्यादा जमीन दे दी गई जमीन की गुनवत्ता मापने के लिए इसलिए सोयल हेल्थकार्ड योजनावी सरकार की पूरे तरीके से फ्लॉप रही अब मैं आपको एक चीज और बताता हूं साथियो अगर बात दूसरी पार्टियों की की जाए बात कांग्रेस की की जाए तो पंजाब में चुनाओं से पहले इन्होंने भी कर्ज मुक्ति का वादा किया था ले सक्ता में आए, किसान ने इनको सक्ता में लेके आए लेकिन उसके बाद उन्होंने पंजाब ने क्या किया इन्होंने भी सही तरीके से अपना वादा पूरा नहीं किया चुनाओ से पहले इन्होंने कहा था कि हम पूरन करज मुप्ती करेंगे चुनाओ जीतने के बाद इन्होंने कहा कि सिर्फ उनी किसानों की करेंगे जिनके पास दो हेक्टेर तक जमीन है इन्होंने कहा सिर्फ उनी किसानों का हम करज माफ करेंगे जिनके पास सिर्फ दो लाग तक का करजा है अगर किसी के पास एक रुपे का भी जादा करजा हुआ तो वो इस सरकार ने माफ नहीं किया और जो इन्होंने शर्ते लगाई अगर उस आधार पे भी देखा जाए पंजाब सरकार का तो सिर्फ 20% थी पैसा वो आवंटित हो पाया 20-25% जो इन्होंने आवंटित करने की बाद कही थी साथियों आप एक बात हमेशा याद रखियेगा वोट डालते समय कि अभी कुछ दिन पहले जब पुल्वामा में आतंकी हमला हुआ उस समय हमारे 40 जवान शहीद हुए थे उसके बाद हमारी सैना ने सरजीकल स्ट्राइक की आतंकियों पे और उन 40 जवानों की शहादत का बदला लिया आप वोट डालते समय याद रखियेगा कि ठीक इसी तरीके से पिछले 5 साल में सरकार की गलत नीकियों की वज़े से 75,000 किसानों की शहादत हुई है 75,000 किसान आतंकिया करने पे विवश हुए है और इससे पहले भी इन 5 सालों से पहले भी 1000,000,000 किसानों की शहादत कुई है तो अब इस देश के करोड़ों किसानों को मिलके उन्हें सभी राजनिताओं पे एक सर्जिकल स्ट्राइप करनी है जो इन किसानों की शहादत के लिए जिम्मेदार है आप ये समझते ही होंगे, आप ये जानते ही होंगे कि कोई भी पार्टी किसानों की हितैशी सही से नहीं है इसलिए जब आप वोट डालें तो आप किसी पार्टी को अधार बना के वोट मत डालिएगा आप उमिदवार देखिएगा आप परत्यासी देखिएगा और आप उस परत्यासी उस उमिदवार से पहने ये लिखवा के लीजिएगा एफिडेविट पे हर युवा, हर जगे युवा इखटे हों, हर लोगसभा में युवा इखटे हों और उन परत्यासियों के सामने ये शर्त रखें कि वो एक कागज पे कानूनी एफिडेमिट के साथ ये लिख के दें उन लोगों को उन किसानों को, उन युवाओं को कि अगर वो MP बनते हैं तो वो लोग सबा में जाके जरूर किसानों की बात उठाएंगे अगर कोई आपका एफिडेमिट के साथ ये लिख के देता है, तो उसी को वोट दीजिएगा, अदरवाई जैसे किसी को भी वोट मत दीजिएगा साथियों वोट डालते समय उन्हें किसानों को जरूर याद कीजिएगा जो आपका पेट भरते हैं उन्हें किसानों को जरूर याद कीजिएगा जो आज इस दुनिया में नहीं है जो शहीद हो गए है उन्हें किसानों की मेहनत से ही हमारा देश आगे बढ़ रहा है किसान खेत में शहीद हो रहा है तो किसान का बेटा जवान आज बॉडर पे देश की सुरक्षा के लिए शहीद हो रहा है मैं अंत में दो पंक्तियां आपको कहूंगा क्यों उनके होसले का भुगदान क्या करेगा कोई उन वीर जवानों और किसानों के होसले का भुगदान क्या करेगा कोई उनकी शहादत का कर्ज देश पर उधार है हम और आप आज इसलिए खुशाल हैं क्योंकि बॉडर पे जवान और खेत में किसान हर समय शहीद होने के लिए तैयार है साथियों अन्त में एक बात और बोलूँगा कि जो ये जवान जो किसान जो देश के लिए शहीद होते है ये एक सबसे एहम मुद्दा होना चाहिए आप जब वोट डालें तो उन्हें किसानों को ज़रूर याद करना जो हमारे और आप के लिए शहीद होगे जो हमारे और आप के लिए दिन रात मेहनत करते हैं और हमारा पेट परते हैं शुक्रिया धन्यवाद जए जवान जए किसान जए भारत